हेलो दोस्तों, मैं हूं vikash और बिना कोई टाइम पास आप देख रहे हैं Tech helper vikash। तो चलिए बिना कोई टाइम पास बिना कोई बकवास वीडियो शुरू करते हैं।
आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Instagram account में कॉन्टैक्ट ऑप्शन को ऐड करना बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को Instagram में अकाउंट बनाना बताया था और दूसरे वीडियो में मैंने आप लोगों को उस अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में स्विच करना बताया था। और आज के वीडियो में मैं आप लोगों को प्रोफेशनल अकाउंट में कॉन्टैक्ट ऑप्शन को ऐड करना बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा और अच्छे से समझिएगा। और पहले दो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या तो फिर एंड स्क्रीन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा तो वो दोनों आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे Instagram ओपन कर लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। और Instagram ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे होम का, सर्च बार का, प्लस का, लाइक का और प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे न्यू Instagram आईडी बनाया है दोस्तों, आप यहाँ पे जाके मुझे फॉलो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। नेम है Tech helper vikash। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा Instagram id ये रहा, यहाँ पे सर्च का, प्लस का, लाइक का और प्रोफाइल का ऑप्शन है। तो सिंपली आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिट प्रोफाइल का, प्रमोशंस का और इनसाइट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। जब आपका अकाउंट प्रोफेशनल नहीं रहेगा तो सिर्फ एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इनसाइट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट नंबर या तो फिर ईमेल देखने को मिल जाएगा जो अभी आप ऐड करेंगे। तो इसको ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका प्रोफाइल ओपन हो चुका है। Name, user name, website, bio का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और प्रोफाइल इंफॉर्मेशन पे यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज कनेक्ट और क्रिएट का ऑप्शन आ रहा है। मतलब यहाँ से आप Instagram पेज भी बना सकते हैं। और कैटेगरी वीडियो क्रिएटर जो मैंने सेलेक्ट किया था वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे थर्ड नंबर पे ऑप्शन आ रहा है कॉन्टैक्ट ऑप्शंस का, तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। कॉन्टैक्ट ऑप्शंस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, बिजनेस ईमेल और बिजनेस फ़ोन नंबर। तो आप दोनों में जो सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। या तो आप अपना फ़ोन नंबर यहाँ कॉन्टैक्ट के लिए दे सकते हैं या तो फिर ईमेल, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट वाले आइकन को सिलेक्ट करता हूँ, मतलब ईमेल को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं अपना बिजनेस ईमेल दे देता हूँ, ठीक है, जिससे मैं अपना बिजनेस हैंडल करता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पे दे देता हूँ अपना Email id, ठीक है। और यहाँ पे देने के बाद यहाँ पे चेक मार्क का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। कॉर्नर पे आपको देखने को मिल रहा है, इस पे आप क्लिक कर दें। इस पे आप जैसे ही क्लिक कर देंगे तो ये प्रोसेसिंग होने लगेगा दोस्तों, ठीक है। और होने के बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस ऐड हो चुका है। ठीक है, अब सिंपली आपको बैक आना है। बैक आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे आपको ईमेल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वहाँ पे। ठीक है, जो भी आपका सर्च करेगा वहाँ पे ईमेल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से आपको डायरेक्ट कोई भी कांटेक्ट कर सकता है। इस तरह से आप अपने फ़ोन में Instagram id में कॉन्टैक्ट ऑप्शन को ऐड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी नई वीडियो UPLOAD करूं तो NOTIFICATION मिले सबसे पहले आपको। THANK YOU दोस्तों, मिलते हैं अगले विडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।